हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप? आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार quick tricks by Sahil sir में। और अभी मैं आउटर पे खड़ा था, आकाश एक्सप्रेस ट्रेन छूटी है, मतलब वो स्टेशन से आगे निकल चुकी है, दस बजे वाली जो ट्रेन थी, अब ग्यारह बजे वाली ट्रेन आपके स्टेशन पर आ चुकी है। जो सभी यात्रीगण हमारी इस ट्रेन में बैठना चाहते हैं उन सभी का स्वागत है। आप सभी छात्र ट्रेन में बैठिए और आनंद लीजिए परसेंटेज के पार्ट फोर का। और आज हम आपको परसेंटेज घुमाएंगे, पार्ट फोर में घुमाएंगे। कल जो चीजें सिखाई उम्मीद करता हूं बेहतरीन तरीके से सीखी होंगी। बहुत सारे बच्चों ने जवाब भी दिए, आंसर्स भी दिए। अच्छा पढ़ रहे हो, अच्छा ही पढ़ोगे, ये बात ध्यान रखना, क्योंकि आप क्वालिटी के साथ जुड़े हो और क्वालिटी कभी भी कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकता, कभी भी नहीं कर सकते हम। तो भैया चलिएगा, आइए जल्दी से सवारी चढ़ जाओ, स्टार्ट करते हैं ट्रेन को। फिर ग्यारह बज चुके हैं, Sahil Express आपके सामने खड़ी हुई है। यात्रीगण जिन्होंने अपना टिकट नहीं लिया, टिकट ले लीजिए। आइएगा शुरुआत करते हैं आज की इस ट्रेन को, आज की इस एक्सप्रेस ट्रेन को, Sahil Express सुबह ग्यारह बजे डेली। आइए हम एक्सप्रेस बैच में कंसेप्ट के साथ साथ टॉपिक वाइज प्रैक्टिस आपको करवा रहे हैं, जो एग्जाम में बहुत काम आने वाली है, सिलेक्शन दिलवाएगी आपको। एएलपी निकालना है तो आ जाओ, बिल्कुल आ जाओ। मैथ सीखनी है तो तुरंत फाउंडेशन बैच ज्वाइन करो, एक भी बच्चा नहीं छूटना चाहिए, क्योंकि हम, मेरा फोकस हर बच्चे को फाउंडेशन बैच देना है, फोकस यही है। क्यों? क्योंकि अगर वो एक बार बच्चा कर लेगा ना फाउंडेशन, तो उसको कभी नहीं दिक्कत आएगी। कभी का मतलब किसी भी एग्जाम में, एनटीपीसी दो, ग्रुप डी दो, अगले साल दो, इस साल दो, कभी दो, पढ़ो बस। अच्छा पढ़ना यही तो होता है, क्वालिटी इसी को ही तो कहते हैं, जहां टंके की चोट पर बोली जा सकती है। यही गणित की मेरी साफ रणनीति है। यहां सत्तर की बजाय सौ दिन भी हो जाएं लेकिन फर्क नहीं पड़ता। फर्क इस चीज से पड़ेगा कि बच्चों को समझ में आना चाहिए। चलिए टाइम टेबल, हरीश भैया की एक्सप्रेस ट्रेन सुबह नौ बजे, आकाश एक्सप्रेस दस बजे और Sahil Express ग्यारह बजे। सारी ट्रेनें मस्त चल रही है ना। अरे मैं दो मिनट के लिए आउटर पे खड़ा था, आकाश एक्सप्रेस चलने ही वाली थी, हॉर्न हॉर्न दे दिया था दो तीन सवारी को लेके। ठीक है, अच्छा लग रहा है, प्लानिंग बहुत परफेक्ट रही ना अपनी। जो बच्चा देखो, मैं वही कहा कि भीड़ बहुत आती है लेकिन रुकते वही लोग हैं जो सिलेक्शन लेते हैं। भीड़ बहुत आएगी, लुक रुकेंगे वही लोग जो सिलेक्शन लेंगे। अब आपको पता है कि कंपटीशन बहुत बढ़िया है इस बार, और कंपटीशन को ही तो तोड़ना है अपन को। चलिए साथ के साथ आप लोगों को प्रैक्टिस भी चाहिए होती है, सर मिक्स प्रैक्टिस करवाइए, जो कि हम रेगुलर बेसिस पे आपको मॉक टेस्ट टाइप प्रैक्टिस करवा रहे हैं एग्जाम वाली फीलिंग के साथ में। कैच the math मेरा तीन बजे होता है दोपहरी में, आ, छह बजे कैच the reasoning और रात को दस बजे catch the science. With the perfect planning, perfect executions, सब कुछ आपको मिलेगा। ठीक है, तो सभी विद्यार्थी लाइक शेयर करिए। ये अपने टेलीग्राम चैनल से दोनों पर जुड़ जाना आप लोग, math by Sahil sir Telegram channel और quick tricks by Sahil sir official. कहीं आपको दोनों पर पीडीएफ मिल जाती है, दोनों पर अपडेट्स मिल जाती हैं सारी।
आप लोग अगर कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, कोई भी का मतलब एएलपी निकालना चाहता है निकल जाएगा, technician निकालना चाहते हो निकल जाएगा, एनटीपीसी निकालना चाहते हो निकल जाएगा, ग्रुप डी निकालना चाहते हो निकल जाएगा, जूनियर इंजीनियर निकालना चाहते हो निकल जाएगा। तैयारी वही है, हाँ, अलग अलग पैसा नहीं खर्च करना। आरआरबी बैच ज्वाइन करिए और अपनी तैयारी को और सॉलिड बनाइए। बार बार कह रहा हूं मैं, सॉलिड बनाइए, क्योंकि जो कंटेंट आपको यहां मिल रहा है क्या वो कहीं मिल पाएगा? एक बार हाथ खड़ा करके, क्योंकि जो मैं यहां दे रहा हूं ना एक्सप्रेस बैच में, ये तो लोग पेड़ में भी नहीं दे रहे हैं। ये मैंने बच्चों से ही सुना है, मेरे को नहीं पता, मैं नहीं जा पाता कहीं पे भी। ठीक है, चलिए, तो बैच आपको अपनी एप्लीकेशन है quick tricks by Sahil sir, वहां पर आपको मिलता है। इंडिविजुअल भी ले सकते हैं और आरआरबी भी ले सकते हैं quick tricks by Sahil sir application पर। टेस्ट सीरीज के लिए भी अपनी अलग एप्लीकेशन है quick tricks test series, railway में जाकर टेस्ट सीरीज ले सकते हो। ठीक है, हरीश भैया, हरीश भैया, हरीश भैया, हरीश भैया की क्लास आने वाली है इस संडे को। इस संडे को सुबह ग्यारह बजे फिजिक्स की क्लास करवाएंगे, जिसमें कंसेप्ट और एमसीक्यू सब कुछ होगा। तीन से चार घंटे क्लास हो सकती है, पांच घंटे भी हो सकती है, वो आपके प्यार के ऊपर डिपेंड करेगा। लाइट और इलेक्ट्रिसिटी दोनों सर कवर करवाने वाले हैं और इनके नंबर आते हैं पक्के। हाँ, ये क्वेश्चन आते पक्के हैं। तो आप तैयार है नहीं है? एक बार थम्स अप, एक बार थम्स अप हो जाए, हो जाए भाई। अच्छा ठीक है, इकसठ नंबर क्वेश्चन जो होमवर्क में दिया था, कल मैंने आपको चीजें समझाई थी, उसी के कंसेप्ट के बिहाफ पर यह क्वेश्चन बनाया गया है, दिया भी था होमवर्क में। तो चलिए कौन करके दिखाता है मैं देखता हूं, करो एक बार। कल ये प्राइस कंजम्पशन का जो कॉन्सेप्ट पढ़ाया था उसी के बिहाफ पर क्वेश्चन बना हुआ था और मैंने आपको समझाए भी थे, उम्मीद करता हूं होमवर्क में किए हों आपने। देखिए सर, चीनी की कीमत में दस परसेंट की कमी हो जाती है, ये कमी हो रही है, आपकी जो कीमत है वो दस परसेंट का मतलब होता है एक बटे दस, तो चीनी की कीमत क्या हो गई भैया, आपकी जो चीनी की कीमत है वो दस से अगर एक कम हो गई तो नौ हो गई। ये चीनी की आपकी प्राइस है जो कि कितनी हो गई, दस से आपकी नौ हो गई। तो यहां बोला गया है कंजम्पशन, तो आपका जो कंजम्पशन है वो कितना हो जाएगा, नौ से दस। ऐसा हमेशा होता है। मैंने कहा ना कि जो ये तीन सौ साठ रुपए दे रखे हैं भूल जाओ, भूल जाओ, पहले तो तीन सौ साठ रुपए को तो भूल जाओ, भूल जाओ, ठीक है। हाँ, साथ के साथ देखा गया है कि भाई ढाई किलोग्राम अधिक खरीद कर लेकर आ रहे हो तो कंजम्पशन ही तो है वो, तो ये कंजम्पशन का रेशो है, खपत का रेशो है एक अनुपात बराबर ढाई किलोग्राम। तो आप पहले कितना ला रहे थे, पच्चीस नंबर दो सौ पच्चीस। सर पहले मैं ला रहा था बाईस पॉइंट पांच किलोग्राम, हाँ ये पहले खपत थी मेरी, और अब मैं लेकर आ रहा हूं पच्चीस किलोग्राम, ये मेरी अब खपत हो गई है। क्वेश्चन में से क्या पूछ रहा है कि चीनी की वास्तविक कीमत क्या है। अब आप मुझे एक चीज बता दो बस कि वास्तविक कीमत क्या होती है।
वास्तविक कीमत वो होती है जो कि आपका जो कंजम्पशन दे रखा है ना, ये पुराना कंजम्पशन दे रखा है, ये खरीद कर ला रहे थे किस कीमत पर, कितना ला रहे थे, तीन सौ साठ रुपए में। अब तीन सौ साठ रुपए का काम है। बाईस पॉइंट पांच को लिख सकता हूं मैं पैंतालीस बटे दो, हाँ ये अच्छी चीज है, इससे पैंतालीस से आप काटने में आसानी हो जाएगी, ये आठ बार चला जाएगा। तो आपका जो कीमत आ गई वो सोलह रुपए प्रति किलोग्राम आ गई। और किसी भी बच्चे को कोई डाउट है तो पूछ लो, अदरवाइज करना चाहिए था भाई, क्योंकि रिवीजन में भी करना चाहिए था अगर आप फाउंडेशन में है तो, और वैसे भी करना चाहिए था। आ, चलिए क्लियर है भाई, क्लियर हुआ आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? सर जयपुर के बाद झुंझुनू गोड़ा गोड़ जी का रहने वाला हूँ। चलिए सर मैंने दो तीन जगह से कोर्स खरीद लिया और मेरे पैसे बर्बाद हो गए सर। भाई तुमसे सही जगह खरीदने को बोला था ना कई बार, चलो कोई नहीं, अब करते हैं कुछ ना कुछ। अच्छा पढ़ो, देखो यहाँ बेस्ट है, यही पढ़ लोगे तो ही बेस्ट है। अगर आप फाउंडेशन नहीं करो, फाउंडेशन तो देखो जीवन है ही, सब कुछ है वो तो, लेकिन चलो कोई नहीं, अब अफसोस के बाद आप यहाँ हो, सही जगह हो। चलो आइए, क्लियर हुआ भाई? अगला क्वेश्चन आप लोगों को करना है, जो बच्चे नए भी जुड़े होते हैं उनको करना है, एक बार ट्राई करिए, फिर मैं सिखाऊंगा अभी दोबारा आपको, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं डियर, कोई बात नहीं, अब ध्यान दो पढ़ाई पर, है ना, फोकस होके पढ़ाई करो। जिनको समझ में नहीं आया मैं दोबारा बताऊंगा डियर, है ना, दोबारा बताऊंगा, दोबारा, जब तक नहीं आ जाता तब तक बताते रहेंगे। सर पैंतालीस कहां से आया? वो बत, मैंने पैंतालीस यहां से लिया। देखो ये कैलकुलेशन होती है कि जैसे बाईस पॉइंट पांच है तो इस बाईस पॉइंट पांच का डिवाइड करना ज्यादा टफ होता है ना, तो बाईस पॉइंट पांच को आप क्या लिख सकते हो, बाईस पॉइंट पांच को आप पैंतालीस बटे दो लिख सकते हो, क्योंकि ये है ही पैंतालीस का आधा, तो ये लिखने से कैलकुलेशन आसान हो गई है ना भैया। अब अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है, आप एक बार ट्राई मारो। मैं आपको कल भी सिखा चुका हूं कि जो आपका प्राइस होता है और गुणा कंजम्पशन, जो प्राइस गुणा कंजम्पशन, प्राइस गुणा कंजम्पशन बराबर आपका होता है एक्सपेंडिचर, ठीक है। प्राइस गुणा कंजम्पशन बराबर होता है एक्सपेंडिचर। मूल्य गुणा खपत, मूल्य गुणा खपत बराबर आपका खर्चा होता है। और मैं आपको कल समझाया था, इसलिए मैं अभी इसको दोबारा बता रहा हूं, जैसे कुछ बच्चों को डाउट ना रह जाए कि भाई खर्चा कांस्टेंट है। सर आपको कैसे पता? क्योंकि डेढ़ सौ रुपए आपके फिक्स कर रखे हैं ना उसने, डेढ़ सौ रुपए आपके फिक्स कर रखे हैं, तो ये खर्चा कांस्टेंट है, वो वाली शर्त है, खर्चा कांस्टेंट है। अगर खर्चा कांस्टेंट है तो आप लोगों को ये बताया हुआ है कि जो प्राइस का अनुपात होगा, अगर खपत का अनुपात निकालना चाहते हो तो खपत का अनुपात प्राइस के अनुपात का सरासर उल्टा होता है, खपत का अनुपात प्राइस के अनुपात का बिल्कुल उल्टा होता है। तो अगर आपकी कीमत में बीस परसेंट की कमी हो जाती है तो बीस परसेंट का क्या लॉजिक है वो पहले लिख दो। बीस परसेंट होता है एक बटे पांच, और पांच में से अगर एक कम हो गया तो ये चार हो गया, ये आपका क्या हो गया, प्राइस हो गया। यहां तक आप सभी छात्र जिनको नहीं आता वो एग्री है क्या?
यहां तक आप सभी छात्र जिनको नहीं आता वो एग्री हैं क्या, हाँ या ना? आप कृपया करके बताएं और लाइक शेयर में कसर मत छोड़ें। अगर मैं आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूं, आप लोग भी करें मेरे लिए मेहनत करें, बस ईमानदारी से। इतना चाहता हूं बस आपसे कि सर आप बिल्कुल ठीक कह रहे हो कि यार सही बात है कि अगर पांच में अगर एक की कमी करने को बोल रहा है, अब यहां कमी करने को बोल रहा है तो कमी ना करूंगा। अगर ये प्राइस कम हो गई तो आपकी जो खपत होती है जिसको कंजम्पशन बोलते हैं, वो खपत क्या हो जाएगी, उल्टा हो जाएगा रेशियो डायरेक्टली। चार और पांच, चार से पांच हो गया। मैंने आपसे कहा था कि जो भी रुपया होता है ना इसको भूल जाओ, एक बार के लिए इसको भूल जाओ कि क्वेश्चन में है ही नहीं है। भूल गए सर, भूल गए, भूल जाओ, भूल गए। अब आप मुझे बताओ कि जैसे ही मूल्य कम हुआ वैसे ही आपकी खपत कितनी बढ़ गई क्वेश्चन के हिसाब से। दो किलोग्राम ज्यादा लेकर आ रहे हो आप, तो एक अनुपात वृद्धि अनुपात में है और वह किलोग्राम में दो किलोग्राम के बराबर है। तो पहले आप लेकर आ रहे थे आठ किलोग्राम और आज आप लेकर आ रहे हो दस किलोग्राम। ये बात समझ में आ गई? तो कभी कोई आपसे पूछे कि पहले कितना ला रहा था भाई, दस आठ किलोग्राम ही ला पा रहा था और अब कितना ला रहा है, दस किलोग्राम, लेकिन पैसे उतने ही थे, डेढ़ सौ रुपए, पैसे उतने ही थे। तो इसलिए तो मैं कह रहा हूं कि खर्चा कांस्टेंट है। अब आपसे पूछा कि वास्तविक कीमत बताओ, तो वास्तविक मूल्य निकालना है तो खर्चे में डेढ़ सौ में खपत कितनी है, आठ किलोग्राम पहले वाली, भाग दे दो तो आपकी मूल्य निकल कर आ जाएगा और पिचहत्तर बटे चार अट्ठारह पॉइंट अठारह पॉइंट पिचहत्तर। भाई अब समझ में आ गया क्या? अगर आ गया है तो थम्स अप चाहता हूं, नहीं आया है तो दोबारा बोल दो। हाँ हाँ, क्योंकि चीजें करने से आएंगी, एक बार नहीं आएगी साला, दो बार नहीं आएगी, तीसरी बार तो आएगी, चौथी बार तो आएगी, ऐसी आती रहेगी। लेकिन कंटिन्यू रहो भाई, एक दिन छोड़ के एक दिन पढ़ोगे तो फिर वहीं से ही हो जाओगे, है ना। चलिए आइए आइए, बैच अपनी एप्लीकेशन पर मिलेगा भाई, आराम से ज्वाइन करो, क्वालिटी है, है ना। एप्लीकेशन है अपनी quick tricks by Sahil sir, ठीक है। अब मैं अगले क्वेश्चन पर आ रहा हूं। हाँ, अब ये डिफरेंट टाइप है क्योंकि मैंने आपको काफी सारे क्वेश्चन करा दिए प्राइस कंजम्पशन पर। अब हम अगले टाइप की तरफ चल रहे हैं। क्वेश्चन को जस्ट पढ़ना है, केवल क्वेश्चन पढ़ें, केवल प्रश्न पढ़ें। सभी छात्रों से यही विनती है, यही रिक्वेस्ट है कि केवल प्रश्न को पढ़ें, रीड क्वेश्चन केयरफुली। सर एक संख्या के पहले तीस परसेंट एवं बाद में बीस परसेंट की वृद्धि होती है तो वास्तविक वृद्धि क्या है? पहले तीस परसेंट बाद में बीस परसेंट, क्या चक्कर है गुरुजी, क्या कौन सा केस है? बस एक बार दोबारा से पढ़ें, पहले बीस परसेंट फिर तीस परसेंट फिर पचास परसेंट। अरे सर पचास परसेंट तो नहीं है, मैंने कहा नहीं है कोई बात नहीं, लेकिन ऐसे आ जाए कि फिर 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 इसका क्या मतलब है? फिरा फिरा के मार दीजिए, सक्सेसिव केस होता है। तो आपको प्रश्न को पढ़ने से यह पहचान हो गई क्या कि सक्सेसिव केस की क्या पहचान है? यदि परसेंटेज वृद्धि हो रही है तो फॉर्मूले होते हैं। अब दो अगर वृद्धि हो रही है तो फॉर्मूला काम आता है। फॉर्मूला क्या है? X प्लस का y प्लस का x गुणा y बटे सौ, x प्लस का y x गुणा y बटे सौ, तीस प्लस का बीस प्लस का तीस गुणा बीस बटे सौ, तो ये निकल कर आया छप्पन प्रतिशत। दोनों की जो वृद्धि हो रही है वो दोनों की वृद्धि आपकी आएगी, तो आंसर छप्पन आएगा, ऑप्शन में नहीं है। ये टाइपिस्ट महाराज की जय कर दीजिए एक बार आप, ठीक है, 56% कर दो, चलो अच्छी बात है, ठीक है। एक तो ये तरीका हो गया जो फॉर्मूला वाला तरीका हो गया। अच्छा ये बताओ दोनों प्लस में क्यों आए? मैं एक एक डाउट जो आपसे पूछूँगा उसका जवाब आपको देना पड़ेगा लेकिन, है ना, क्योंकि उस डाउट से ही आपके कॉन्सेप्ट में क्लैरिटी मिलेगी आपको, अदरवाइज फिर रिवीजन का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो आप मुझे एक बात बताओ कि दोनों ही प्लस में क्यों आया? क्योंकि सर दोनों में ही वृद्धि दे रखी है इसलिए दोनों ही प्लस में आया। क्या हुआ भाई, दोनों में ही वृद्धि दे रखी है इसलिए दोनों ही प्लस में आया, ठीक है। अगर मान लो कोई कमी दे रखा होता तो नेगेटिव में आता, तो चिन्ह सहित रखना है, तो फॉर्मूले में साइन के साथ रखना है, चिन्ह सहित, चिन्ह सहित, चिन्ह सहित रखिए। किसके साथ में रखिए? चिन्ह सहित रखिए। हमेशा प्लस है तो प्लस, माइनस है तो माइनस, वृद्धि होगा तो प्लस, कमी होगी तो माइनस। लॉजिक क्लियर हो गया? चलिए सर, अगर ये हो गया, अब हम, हम, हम अगर हम भिन्न वाले तरीके से करना चाहें तो, तो वो भी सिखा देता हूं। भिन्न वाला तरीका, भिन्न वाला तरीका, हालाँकि अच्छी परसेंटेज होती है ना तो आप ये फॉर्मूला लगाओ, लेकिन फिर भी आना चाहिए। भिन्न वाला तरीका क्या होता है सर, तीस परसेंट को चुपचाप लिख दो फ्रैक्शन में, भिन्न में, तो तीस परसेंट होता है तीन बटे सौ, तीस बटे सौ, तीन बटे दस, और बीस परसेंट होता है बीस बटे सौ यानी कि एक बटे पाँच। तो दस से तीन की वृद्धि यानी कि तेरह, पाँच से एक की वृद्धि यानी कि छह, दोनों में वृद्धि हो रही है। तो पचास अगर आपका, क्योंकि हमेशा मैंने बताया था कि जब सक्सेसिव केस होगा तो गुणा होते हैं, जुड़ते नहीं है, गुणा होते हैं। तो पचास और तेरह छिंग अठहत्तर, तो आप इसको सौ मान लो, दो से गुणा कर सकते हो क्योंकि अनुपात में है। तो ये अगर सौ हो गया तो ये एक सौ छप्पन, तो कितने की वृद्धि हो गई, छप्पन की, सौ के रेस्पेक्ट में गुणा सौ, तो फिफ्टी सिक्स परसेंट यहां से भी आ रहा है और यहां से भी आ रहा है।
दोनों बताने जरूरी थे तो बताए हमने, है कि नहीं भाई साहब? अच्छा लग रहा है हाँ या ना? पहला कंसेप्ट है, अगर नहीं भी आया तो परेशान मत होइएगा। क्यों? क्योंकि अभी तो हम सीख रहे हैं ना। जो बच्चे नए हैं, जिन्होंने फाउंडेशन में किया हुआ है कवर, उनका रिवीजन हो जाएगा प्रॉपरली, उनको ये सब पता है। अंडरस्टैंड my dear, चीजें क्लियर है? एक बार हाँ या ना में जवाब दे दोगे तो मुझे भी थोड़ी सुकून मिल जाएगा। हाँ सर, ऐसे क्वेश्चन में ऐसे ही आते हैं अमित, है ना? अमित बिल्कुल टेंशन मत लो। आप मुझसे पूछोगे सर रेलवे का एएलपी निकल जाएगा, तो मैं आपको कहूँगा कि अगर आप 50 बार पेपर दोगे तो 50 बार निकलेगा, 50 बार निकलेगा अगर आप इस तरह की चीजें कर रहे हो तो। मैं वही लेवल लेकर चल रहा हूं डियर, है ना? आप बिल्कुल भी इस चीज के लिए निश्चिंत रहिए आप, है ना? अगला प्रश्न, अब मैंने ये क्वेश्चन दिया है, अब ये क्वेश्चन क्षेत्रफल वाले क्वेश्चन के साथ मिल गया, लेकिन क्वेश्चन किसका है पहचान बताइए, पहचान बताते जाइए एक बार आप। अब आपको ये जानकारी होनी चाहिए थी थोड़ी, नहीं है तो समझाते हैं कि सर वर्ग की भुजा दे रखी है। अब वर्ग की भुजा क्या होती है, वो ए मान लो चलो, और क्षेत्रफल की बात की गई है, और क्षेत्रफल क्या होता है, क्षेत्रफल होता है आपका भुजा स्क्वायर। सो आप समझ गए आप, हाँ, कि भैया 40% की भुजा वृद्धि हो रही है और क्षेत्रफल में परिवर्तन पूछा है, तो 40 प्लस का 40 प्लस का 40 गुणा 40 बटे 100, और दो बार गुणा क्यों हुआ, क्योंकि दो ए, ए गुणा ए हो रहा है, ए गुणा ए हो रहा है, तो वो सक्सेसिव केस को बताता है, क्योंकि वृद्धि हो रही है ना, दो बार वृद्धि हो जाएगी क्योंकि गुणा वाला कंसेप्ट आ गया सक्सेसिव की तरह एग्जैक्टली। तो यहां हो गया सर 80 और ये हो गया 16, तो आप ये कह सकते हैं कि जो क्षेत्रफल होगा वो 96% बढ़ेगा, क्षेत्रफल 96% बढ़ जाएगा। कब? पहले के मुकाबले। क्षेत्रफल 96% बढ़ जाएगा पहले के मुकाबले। सर हमें भिन्न के थ्रू समझा दोगे क्या आप? तो चलिए भिन्न के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूं मैं आप लोगों को। चलिए, और आपको ये क्लियर हो गया ना कि दो बार क्यों आया, क्योंकि हम क्षेत्रफल की बात कर रहे हैं, भुजा स्क्वायर होता है तो दो बार गुणा हो रहा है इसलिए आया। वृद्धि एक में हो रही है लेकिन एरिया में बात कर रहे हैं तो इसलिए दो बार आया। चलिए सर, अब 40% को भिन्न में लिख दो, क्या होता है सर? 40 बटे सौ, जैसे 20% बराबर एक बटे पांच, तो 40% बराबर दो बटे पांच। पांच में दो की वृद्धि, क्योंकि बढ़ाया जाता है, बढ़ाया जाता है, बढ़ाया जाता है, तो पांच में दो की वृद्धि यानी कि सात। एक बार करना है क्या? नहीं सर, एरिया है ना तो दो बार होगा, पहले भुजा स्क्वायर, भुजा स्क्वायर होगा तो ये भुजा बड़ी है तो दोबारा लिखना पड़ेगा, इसलिए सक्सेसिव बोल देते हैं। तो ये हो गया 25 और ये हो गया उनचास। सॉल्व करेंगे कितनी वृद्धि हो गई, तो चाहो तो आप चार से गुणा कर लो, जिससे कि सौ बन जाता है ना, तो जल्दी हो जाता है। तो ये हो गया सर जी सौ और ये हो जाएगा सर जी एक सौ छियानवे, तो छियानवे परसेंट की वृद्धि आ रही है डायरेक्ट। तो क्षेत्रफल में परिवर्तन बोला गया है, परिवर्तन का मतलब ही क्या होता है? वृद्धि या कमी को ही परिवर्तन बोलते हैं। अंडरस्टैंड? परिवर्तन किसको बोलते हैं ये क्लियर होना चाहिए। हाँ क्लियर है मेरे भाइयों? तो ऐसे कर लो, बस हो गया, ठीक है, ओके। अगला प्रश्न आपके सामने है, आराम से करना। और आप लोगों को देखो हमेशा परिवर्तन बोला जाएगा। What is the change in the salary, what is the net change in the salary, what is the शुद्ध परिवर्तन। ये परिवर्तन का मतलब ही आपका परसेंटेज इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट होता है, यही परिवर्तन का बात है। अब परिवर्तन तो नेगेटिव भी हो सकता है और पॉजिटिव भी हो सकता है। सो अब अगला क्वेश्चन आपके सामने है, पढ़कर बताइए कि ये क्वेश्चन सक्सेसिव का कैसे पहचान हुई आपको और है भी या नहीं। अब देखिए, व्यक्ति के वेतन में पहले पंद्रह परसेंट की वृद्धि की जाती है, उसके बाद पंद्रह परसेंट की कमी होती है, उसके वेतन में हुआ शुद्ध परिवर्तन कितना है सर? देखिए, पहले पंद्रह परसेंट की वृद्धि होती है, फिर पंद्रह परसेंट की कमी होती है, और फिर देखिए माइनस प्लस माइनस होता है। और यही मैं आपको कई बार समझा चुका हूं पहले भी कि शुद्ध परिवर्तन की बात की जा रही है, तो ये हो जाएगा माइनस का दो पॉइंट पच्चीस, और इसलिए इसको क्या बोलते हैं? कमी बोलते हैं। कितने की कमी? दो पॉइंट पच्चीस का डिक्रीमेंट होगा, डिक्रीमेंट होगा। मैंने आपको पहले भी बताया था, हाँ मैंने आपको पहले भी बताया था कि आप लोग क्या करना, चिन्ह सहित रखना, वृद्धि बोले तो वृद्धि रखो, कमी बोले तो कमी रखो, और इसीलिए शुद्ध परिवर्तन ये आया। और इसको बोला क्या गया कि दो पॉइंट पच्चीस परसेंट है लेकिन वो कमी है, चिन्ह सहित रखिए फॉर्मूले में। फॉर्मूला क्या है? हाँ फॉर्मूला क्या है? फॉर्मूला होगा x प्लस का y प्लस x गुणा y बटे सौ। सर प्लस क्यों लिखा? मैंने कहा ना कि आप रखो तो उसमें रखो ना चिन्ह में, x आपकी वृद्धि है पॉजिटिव में रखा, y आपकी कमी है तो नेगेटिव में रखा, तो वो अपने आप निकलकर आपका आ चुका है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया जा रहा है, एक बार आप ट्राई जरूर करें भैया।
अब ऐसे क्वेश्चन भी बन जाते हैं कई बार। अब देखो सर, एक आयतकार भूखंड की लंबाई है और चौड़ाई है। अब लंबाई में केवल यहां देखो इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट की बात हो रही है, कोई डेटा नहीं दे रखा, कुछ नहीं दे रखा। तो 10 परसेंट की वृद्धि हुई और 8 परसेंट की वृद्धि हुई, ये क्वेश्चन में लिखा हुआ, मैं कुछ नहीं कह रहा हूं। हाँ, और यहां से जो निकाला जाता है ना सक्सेसिव से, वो वृद्धि या कमी ही निकाली जाती है। कोई डेटा मौजूद है? कोई डेटा मौजूद नहीं है यहां पर। भाई आप ये कह सकते हो कि लंबाई इतनी है, नहीं। क्या ये बता सकते हो कि लंबाई कितनी है? नहीं। ना चौड़ाई बता सकते हो, ना क्षेत्रफल बता सकते हो, केवल आप कब क्या बता सकते हो? आप बता सकते हो वृद्धि और कमी कितनी हुई, चेंज कितना हुआ। आप यही बताने के लिए क्वेश्चन बनाए, और ये है क्षेत्रफल का, लेकिन परसेंटेज में काम आते हैं ऐसे क्वेश्चन, और आते परसेंटेज के अंदर ही है। अब क्षेत्रफल में पूछी गई तो लंबाई गुणा चौड़ाई होता है, इसलिए सक्सेसिव लगा। मैं बार बार बोलता हूं कि क्या आपको पहचान हो पा रही है? एक बार हाँ या ना में जवाब दे दीजिए। क्या आपको पहचान हो पा रही है कि सक्सेसिव क्यों लगा? क्योंकि सर लंबाई गुणा चौड़ाई ही तो होता है क्षेत्रफल। हाँ, अच्छा ये पूछा जाता परिमाप में कितनी हुई, तो क्या आप निकाल पाते परिमाप में वृद्धि या कमी? अभी दो मिनट में दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। परिमाप में वृद्धि या कमी निकलवाओ तो आप निकाल पाओगे क्या? आप नहीं निकाल सकते, यही तो बात है, आप निकाल ही नहीं सकते परिमाप में वृद्धि या कमी, क्योंकि आपको पता ही नहीं डेटा क्या है। एग्जैक्टली ये बात है मेन, समझे बात आप? चलिए, तो यहां आप केवल क्षेत्रफल में ही बता पाओगे, क्योंकि क्षेत्रफल आपस में गुणा होता है। जहां पर दो गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई की बात आ जाए और बीच में प्लस आ जाए, वहां कोई मैटर ही नहीं है कि सक्सेसिव लग जाए, कभी नहीं लगेगा। ओके, आज पल्ले पड़ गई बात गुरुजी, मजा आ गया। तो यहां 18.8 का इंक्रीमेंट होगा ना कि डिक्रीमेंट, क्योंकि दोनों ही प्लस में है। अरे भैया कहानी समझ में आई क्या? आज आपको समझ में आ गया ना कि सक्सेसिव कब लगता है और कब नहीं। प्रॉब्लम यही होती है बच्चों को, समझ में नहीं आता कि भाई लगता कब है। लगता तभी है जब बीच में गुणा होगा। अब लंबाई गुणा चौड़ाई में गुणा है, इसलिए क्षेत्रफल में लगा, परिमाप में प्लस होता है इसलिए नहीं लगेगा, निकाल ही नहीं सकते हो आप। ठीक है, हम सब तो बनता है तो कर दीजिए। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। फिर देखिए अब घन आ गया। अब घन में पृष्ठीय क्षेत्रफल में पूछा गया है, लगाओ दिमाग, करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान।
अब घन की प्रत्येक भुजा में 50 परसेंट की वृद्धि की जाती है सर। तो भैया देखो 50 परसेंट होता क्या है? 50 परसेंट बराबर होता है एक बटे दो। अब भुजा है ना तो पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है? Total surface area of a cube cube six A square होता है। सर टोटल सरफेस एरिया नहीं पूछ रहा हो तो केवल सरफेस एरिया पूछ रहा हो, lateral surface area, lateral surface area भी क्या होता है? फोर ए स्क्वायर होता है। लेटरल मतलब होता है वक्र पृष्ठ। सर ये हमें मेंसुरेशन क्यों पढ़ा रहे हो आप? बेटा मैं मेंसुरेशन नहीं पढ़ा रहा हूं, इसलिए मेंसुरेशन के फॉर्मूले का यूज बता रहा हूं बस। ये होगा कुल, ये होगा कुल, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब देखिए फर्क ही नहीं पड़ता कि छह आएगा कि चार आएगा, फर्क पड़ता है कि भुजा का स्क्वायर आएगा। बात समझ में आ गई? फर्क इस चीज से नहीं पड़ता कि छह आएगा कि चार आएगा, फर्क इस चीज से पड़ता है कि भुजा का स्क्वायर आएगा। इसलिए यहां क्लैरिटी भी नहीं दे रखी भाई ने, कोई गल नहीं है। तो अगर आप दो में एक की वृद्धि कर दोगे तो दो से तीन हो गया और दो से तीन हो गया। सर जी सक्सेसिव लगा दूं? हाँ, केवल पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछा है तो चार से नौ हो गया। तो कितने की वृद्धि हो गई मालिक? मालिक हो गई पांच की वृद्धि हो गई और चार के रेस्पेक्ट में हो गई गुणा सौ। तो आप इसको सॉल्व करोगे तो सवा सौ आ जाएगा, एक सौ पच्चीस परसेंट। तो सर ये तो ये वाला फॉर्मूला, ये तो आपने अपना रेशो वाला मेथड बता दिया। सर फॉर्मूले से भी हो जाएगा? हाँ होगा ना, क्यों नहीं होगा। पचास प्लस पचास, लेकिन क्षेत्रफल है ना इसलिए, अभी आयतन हो जाता तो बात अलग हो जाती फिर। तो ये कितना आ गया सर? सवा सौ, एक सौ पच्चीस परसेंट, क्योंकि क्षेत्रफल है इसलिए आपका कितना आ गया वन ट्वेंटी फाइव परसेंट। ठीक है, क्लियर है भैया? हम सब बनता है, बनता तो है। अब देखो वृत्त की त्रिज्या पर आ गया क्वेश्चन, हर चीज कवर हो जाएगी। और अच्छी बात यह है कि यहां से क्वेश्चन आ जाए ना तो बुरा मत मानना, यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाएंगे आपके, ये गारंटी अपनी है। ठीक है, हाँ, क्योंकि क्लास में जो करवाया जाता है, एग्जामिनर पेपर बनाने बैठ गया होगा तो वो सर्च करता है कि यार यूट्यूब पर क्या चल रहा है या फिर आजकल क्या चल रहा है, तो वो बस वो डाल देता है, क्योंकि डालने तो यही है उसको, इतना तो हमें पता है।
आओ भाई, किसी वृत्त का जो क्षेत्रफल है, या वृत्त की त्रिज्या में 25% की कमी आ गई गुरु। अब वृत्त की त्रिज्या में आई है तो क्षेत्रफल में क्या आएगी, तो 25% एक बटे चार होता है, और चार में अगर कमी आ गई एक की तो तीन, और चार में कमी आ गई एक की तो तीन। और अगर देखो त्रिज्या में बात की गई है तो क्षेत्रफल में त्रिज्या का स्क्वायर आता है केवल, तो दो बारी गुणा होगा, चार से तीन, चार से तीन, तो सोलह से कितना हो गया, नौ हो गया। कितने की कमी हो गई भैया, सात की। किसके सापेक्ष में हो गई, सोलह के सापेक्ष में गुणा सौ, और एक बटे सोलह होता है छह पॉइंट पच्चीस, तो छह सात बयालीस, तैंतालीस पॉइंट पिचहत्तर आ जाएगा सर। सर मैं तो ऐसे ना करूं, मैं तो करूंगा सर उससे करूंगा मैं तो। तो मैंने कहा भाई चिन्ह सहित रख दो, माइनस का पच्चीस, माइनस का पच्चीस, और माइनस माइनस कितना हो जाएगा, प्लस पच्चीस गुणा पच्चीस बटे सौ, तो माइनस का पचास प्लस का छह पॉइंट पच्चीस, तो ये आ गया सर जी तैंतालीस पॉइंट पिचहत्तर। सर नेगेटिव में आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, तो कमी तो है, तो और क्या कह रहे हैं आपसे, क्षेत्रफल में इतने की कमी हो रही है ना। हाँ क्लियर है भैया? भाई एक बार लाइक और शेयर करो यार, मजा तो तभी आएगा है। चलो अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। अब आ गया देखो जनसंख्या वृद्धि वाला। तो दुनिया की कोई ताकत, कोई भी ताकत हो, चाहे दुनिया की कोई भी ताकत हो, अगर जनसंख्या का क्वेश्चन आ जाता है तो क्या पहचान है? अगर जिंदगी में कभी जनसंख्या का क्वेश्चन आ जाएगा तो उसकी क्या पहचान है? सर ये पहचान नहीं है, इसमें लगेगा हमेशा सक्सेसिव ही। हाँ तो ये एक एक स्टेप बाय स्टेप तो चीजें सीख रहे हो आप, और क्या, इसी को रिवीजन कहते हैं कि आपके लिए जनसंख्या का क्वेश्चन मैंने दे दिया। अब आपको, अब आपको बताना है कि यार क्या होगा। सर बताओ तो सही कैसे होगा, सब बता दूंगा दो सेकंड के अंदर अंदर, लेकिन आपका मैं समय शुरू करता हूं। ट्राई मारिए, ट्राई मारिए भाई, पॉपुलेशन का क्वेश्चन है। अब यही तो पहचान होगी ना, जैसे पेपर में आ गया जनसंख्या का तो सक्सेसिव लगाना है, पहले तो दिमाग में ये लाओ, हाँ सर ले आए, अब आगे करो। एक शहर की जनसंख्या में प्रतिवर्ष 10% की वृद्धि होती है, 10% की वृद्धि दर्ज की गई। अब 10% बराबर होता है एक बटे दस। अब ये 10 से कितना हो गया भैया, 11। अब ये कॉमन सेंस वाली बात है, देखो 10 से 11 हो गया। अब हर साल है ये, यदि वर्तमान में शहर की जनसंख्या इतनी है दो साल के बाद तो दो बार लगेगा, ये एक साल के लिए है, दो साल के लिए दो बार लगा दो।
ये जो होता है ये होता है वर्तमान में सौ हो गया और दो साल के बाद 121, क्योंकि वृद्धि हो रही है तो दो साल के बाद बढ़ेगी ना, ये कॉमन सेंस है ना, कॉमन सेंस कॉमन होता है कि भाई ये दो साल पहले होगा, दो साल के बाद बढ़ गई, ठीक है। तो दो वर्तमान में इतनी है चौंसठ सौ, तो दो साल के बाद पूछी गई है तो ये ये वर्तमान में है तो दो साल के बाद बढ़ेगी, तो बढ़ी हुई ये है, तो चौंसठ से गुणा करना है, तो 121 को चौंसठ से गुणा कर दो, इकाई अंक चार वाला आंसर आ जाएगा। एक ही ऑप्शन है, ये ऑप्शन। अच्छा, कितने बच्चों ने खुद कर लिया? हाँ मुझे पता है इसमें नहीं है कुछ कि अरे सर इसमें क्या है यार, क्या है, कुछ नहीं है बेटा, लेकिन ये है कि भाई आना चाहिए, आएगा तो मजा आएगा, नहीं आएगा तो कैसे मजा आएगा बताओ। छोटी छोटी चीजें ही तो सिखानी है, क्योंकि आती यही है पेपर में आपके, है ना भैया। चलो, तो ना कोई टेंशन है ना कोई फिक्र है, हकूना मटाटा। अगला प्रश्न एक बार और करके बताइए। I think इसमें भी कुछ नहीं करना है ज़्यादा, लेकिन परसेंटेज अलग है। पीडीएफ आपको मिलेगी अपने Telegram channel math by Sahil sir पर, quick tricks by Sahil sir official, दो टेलीग्राम चैनल्स पे मिल जाएगी। किसी शहर की जनसंख्या में हर साल पाँच परसेंट की वृद्धि होती है, फिर से पाँच परसेंट को आप एक चुपचाप भिन्न में बदल देंगे और किसी को कुछ नहीं कहेंगे। वर्तमान जनसंख्या इतनी है तो दो साल के बाद कितनी होगी? तो हम ये कह सकते हैं सर जी जनसंख्या बीस से इक्कीस है, जनसंख्या बीस से इक्कीस है, बीस का स्क्वायर आपका चार सौ है, इक्कीस का स्क्वायर आपका चार सौ इकतालीस है, चार सौ बराबर कर दिया आपने six four four double zero double zero, double zero से डबल जीरो काट दिया, चार से काट दिया आपने सोलह सौ बार, तो कितनी हो जाएगी भैया चार सौ इकतालीस और सोलह सौ का गुणा, दो जीरो आएंगी, सोलह एकम सोलह, सोलह चौके चौंसठ और एक पैंसठ, सोलह चौके चौंसठ और छः सत्तर, सत्तर छप्पन डबल जीरो, सत्तर छप्पन डबल जीरो।
सत्तर छप्पन डबल ज़ीरो। क्लियर है? चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। फिर से जनसंख्या वृद्धि का क्वेश्चन है, और जनसंख्या वृद्धि लगते ही दिमाग में क्या आता है आप जानते हैं, तो वो आना चाहिए दिमाग में, तभी तो यार कॉन्सेप्ट क्लैरिटी इसी को बोलते हैं। हर चीज को क्लियर करते चलोगे तो अच्छी बात है, अगर इसी का रायता बना देता नहीं समझ में आता आपको, इसलिए एक एक कॉन्सेप्ट हो रहा है, आराम से करना, जल्दबाजी मत करना, लेकिन ढंग से पढ़ना क्वेश्चन को। क्या वैसा ही है या अलग है, क्या वही है या अलग है, ये क्वेश्चन को पढ़ के बताओगे आप। आइए प्यारे भाइयों और बहनों, और भाइयों और उनकी बहनों, ठीक है भैया, चलिए अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चन किए जनसंख्या वृद्धि या कमी पर, सारे क्वेश्चनों को एक बार दोबारा से देख लीजिए कि जनसंख्या वृद्धि और कमी में अगर किसी जनसंख्या में दो वृद्धि होती जाती है और दो साल के बाद पूछ लिया कितनी हो जाएगी तो हम बता देते हैं, हमने यहां भी बताया, हमने और सक्सेसिव सीखे। लेकिन ये क्वेश्चन क्या पिछले क्वेश्चनों से अलग है? आपका जवाब आएगा हां, क्योंकि सर यहां पर आदमी और औरत दोनों में अलग-अलग इंक्रीमेंट हो रहा है, पूरी जनसंख्या में नहीं हो रहा है। तो पहली बात तो इसका जो कॉन्सेप्ट है पिछले क्वेश्चनों से अलग है। एग्री करते हैं क्या आप? अगर हाँ तो प्लीज एक बार थम्स अप कर दिए कि सर, सर करते तो हैं थोड़ा बहुत, बट अब इसमें क्या सिखाओगे आप, आप ही जानो। बिल्कुल मैं ही जानता हूं। आइए मैं कुछ नया सिखाने की कोशिश करता हूं और इसके हम दो से तीन मेथड सीख सकते हैं। अब जो आपको ठीक लगे वो आप चुनना। चलिए आइए, मैं आपसे कहता हूं मेरे भाइयों कि कुल जनसंख्या चार हजार है, आदमी और पुरुष और महिलाओं में अलग-अलग वृद्धि हुई है, अलग-अलग वृद्धियां हुई हैं, तो जनसंख्या इतनी हो गई। तो ये जो चार हजार से पैंतालीस सौ हुई है, चार हजार से जो जनसंख्या पैंतालीस सौ हुई है, ये जनसंख्या की कुल वृद्धि है या आदमी की वृद्धि है, औरत की वृद्धि है? बताओ, पुरुष की वृद्धि है या महिलाओं की वृद्धि है या कुल वृद्धि है ये? अब पहली जवाब तो ये दीजिए मुझे। मैं दोबारा पूछता हूं कि चार हजार से पैंतालीस सौ हो जाती है, कैसे हुई है मुझे नहीं पता, बट मेरा प्रश्न आपसे यह है कि ये केवल फीमेल का इंक्रीमेंट है या मेल का इंक्रीमेंट है या दोनों की ताकतों से हुआ इंक्रीमेंट है? दोनों से हुआ इंक्रीमेंट है ना, दोनों को मिलाकर हुआ इंक्रीमेंट है ना भाई। कुछ मेल बड़े होंगे, कुछ फीमेल्स आई होंगी और उनके बाद जो इंक्रीमेंट आया वो है ये। अंडरस्टैंड, यानी कि ये कुल है, ये ओवरऑल है, यानी कि ओवरऑल आपकी पांच सौ की इंक्रीमेंट आया, चार हजार के रेस्पेक्ट में आया, गुणा सौ करना आया।
पच्चीस बटे दो आया, पच्चीस बटे दो परसेंटेज। ये क्या आ गया आपका ओवरऑल इंक्रीमेंट आ चुका है। ओवरऑल इंक्रीमेंट मतलब कुल वृद्धि आ चुकी है, टोटल आपका इंक्रीमेंट ये आ चुका है। अंडरस्टैंड my dear, यहां तक आप लोग एग्री करते हैं? अब मैं आपको कहता हूं कि क्या कल आपको मैंने चीजें बताई थी क्या, कि अगर पुरुष की अलग से वृद्धि हो, महिलाओं की अलग से हो और कुल दे रखी हो तो क्या लग सकता है। ये फीलिंग आना जरूरी है कि सर पुरुषों की अलग है, महिलाओं की अलग है, तो बेटा पुरुष की अलग है, महिलाओं की अलग है, लेकिन कुल तो अलग है, तो ये बीच में आएगी। और ऐसा कुछ अगर आ जाता है तो इसी नाचीज को एलिगेशन बोलते हैं। तो सर इस दो का क्या करें, ये तो ऐसे ही घूम रहा है, तो आप चाहो तो इस दो को यहीं रहने दो, ये साढ़े बारह होता है तो बीस में से अगर आप साढ़े बारह घटा दोगे तो साढ़े सात यानी कि पंद्रह बटे दो आ जाएगा। तो मैं तो कोई दिक्कत नहीं है मेरे को, हालांकि आप दो से गुणा भी कर सकते थे दोनों तरफ, कोई बात नहीं, अब जैसी इच्छा आपकी। और यहां से घटाऊंगा तो ढाई आ जाएगा, पांच बटे दो, तो अनुपात कितना आ रहा है, तीन अनुपात एक आ रहा है। एग्री करते हैं आप? नहीं करेंगे तो कोई बात नहीं, हम आगे बताएंगे आपको। तो सर जी पुरुषों की संख्या पूछी गई है, तो मैं कहूंगा भाई चार रेशो बराबर अगर आपका चार हजार है जो कि है, तो पुरुष कितने हैं, तीन हजार। तो पहला मेथड लगा इसमें एलिगेशन। पहला मेथड क्या लगा इसमें, एलिगेशन लगा। कैसे लगा, क्या फीलिंग आई, वो फीलिंग आप तक पहुंच पा रही है तो एक बार थम्स अप कर दें, क्योंकि अगर आप क्वेश्चन को पढ़ रहे हो तो क्वेश्चन ऐसे नहीं बोलेगा बेटा देखो ये परसेंटेज का क्वेश्चन है और एलिगेशन कॉन्सेप्ट लगाना है, ऐसे नहीं बोलेगा। ये आपको क्वेश्चन को पढ़कर महसूस करना पड़ेगा, पहचानना पड़ेगा, आपको रिकॉग्नाइजेशन लानी पड़ेगी कि यार ये एलिगेशन लग सकता है इसमें, और भी मेथड लगेंगे वो भी बताते हैं, लेकिन पहले महसूस करना पड़ेगा कि नॉर्मली जनसंख्या वृद्धि या कमी का नहीं है, ये एक अलग क्वेश्चन है जो कि अलग-अलग वृद्धि करवा रहे हैं और फिर ओवरऑल वृद्धि हो रही है। तो ये महसूस करना सीखिए आप पहले तो। हो गया भाई महसूस, चलिए अब हम चलते हैं आगे। अब मैं इसका मैं इसका दूसरा मेथड बताता हूं, मेथड नंबर सेकंड। पहले इसको नोट कर लो, चलो नोट कर लिया हो तो मेथड नंबर सेकंड समझते हैं थोड़ा। मेथड नंबर सेकंड होता है जेएसएम, और जेएसएम की दुनिया में आप प्रवेश कर रहे हैं तो आप इस जेएसएम को हल्के में ना लें। जूनियर सेटिस्फैक्ट्री मेथड, ये भी एक अच्छा मेथड है। जब कब लगेगा, ऐसे क्वेश्चन में लगेगा। ऐसा कौन सा क्वेश्चन, वैसा क्वेश्चन सर जहां मेल की अलग वृद्धि है, फीमेल की अलग है और ओवरऑल है। ओके रिलैक्स। तो मैं ये कहता यार कि मेल और फीमेल, मेल और फीमेल, मेल में दस परसेंट, फीमेल में आपका हो जाएगा कितना, बीस परसेंट। मेल में दस परसेंट का वृद्धि हो रहा है, फीमेल में बीस परसेंट का वृद्धि हो रहा है, ठीक है। और मेल दस परसेंट, फीमेल बीस परसेंट।
मैं यूं कह देता हूं यहां पर कि भैया ओवरऑल जो है, ओवरऑल मतलब अगर मेल में दस परसेंट हो रहा है ना, तो भाई फीमेल में भी दस ही परसेंट होगा। ये मेरी कल्पना है, ये मेरी कल्पना है। और जनसंख्या कितनी थी? चार हजार। जनसंख्या कितनी थी? चार हजार। हमने दोनों को बराबर माना। सर ये तो बीस परसेंट है, मैंने कहा नहीं मान रहा ना मैं, मैं तो दस परसेंट ही मान रहा हूं। तो चार हजार का जो दस परसेंट है वह कितना हो गया भाई? चार सौ हो गया, चार सौ हो गया। यानी कि चार सौ बढ़ना चाहिए जनसंख्या को, चाहिए नहीं चाहिए बताओ? जनसंख्या को चार सौ बढ़ना चाहिए था मेरे अकॉर्डिंग, मेरे हिसाब से। लेकिन अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन जनसंख्या चार हजार से कितनी हुई है? पैंतालीस सौ। तो जनसंख्या तो पांच सौ बढ़ी है क्वेश्चन के हिसाब, हमारे हिसाब से चार सौ बढ़ी है, हमने गड़बड़ भी तो की है। तो वो गड़बड़ कितने की हुई है? ये कितना कितना कम बढ़ी? सौ, सौ कम बढ़ी है। तो सौ क्यों? क्योंकि दस परसेंट फीमेल में कमी, दस परसेंट फीमेल में कमी सौ के बराबर है। तो फीमेल कितनी है? हजार, और मेल कितने हैं? चार हजार में से तीन हजार। तो ये एक तरीका भी अच्छा है, आप इसको यूज कर सकते हैं, पेपर में बहुत आता है भाई। हम अपने हिसाब से जो मान रहे हैं वो गलत है, ये चार सौ गलत है, हम भी जानते हैं ये बात। क्यों? क्योंकि हमने तो यहां दस परसेंट माना है ना ओवरऑल। हाँ, और वैसे क्वेश्चन कहता कि बीस परसेंट होता तो सौ, पांच सौ होता, तो सौ की कमी क्यों आई? क्योंकि आपने दस परसेंट गलत माना था ना, वो दस परसेंट आपका सौ की कमी के बराबर है। तो ये फीमेल का है, तो फीमेल हंड्रेड परसेंट हो जाएगी वन थाउजेंड और मेल हो जाएंगे थ्री थाउजेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, आराम से करना। सक्सेसिव लग रहा है क्या? लग रहा है तो कैसे लगेगा और कैसे लगेगा बताइए। जिस क्वेश्चन में एलिगेशन लगेगा उस क्वेश्चन में जेएसएम भी हमेशा लगता है। रॉक हिंदुस्तान नाम से बच्चा ऐसा समझ में, बेटा मैं आपको सच बता रहा हूं, आप है ना एक बार फाउंडेशन ज्वाइन करो फिर, है ना, मेरा सजेशन है। हाँ, अब आप इसके ऊपर क्या बोलते हो कमेंट में मैं देखूंगा कि आपको अगर मैंने आपका समस्या बता दी कि इसका समस्या का समाधान ये है, तो अब इसके ऊपर आप क्या बोलते हो मैं ये देखना चाहूंगा। अब ये क्वेश्चन आपके सामने है कि एक कार का जो मूल्य है वो हर साल क्या हो रहा है कि बीस परसेंट की दर से मूल्य ह्रास होता है।
कार का जो मूल्य है वो हर साल 20 परसेंट की दर से कमी होती जाती है, तो दो साल के बाद में मूल्य मूल्य अड़तालीस चार लाख अस्सी हजार रुपए हो जाएगा। पहले कितना था? पहले ज्यादा होगा क्योंकि अब तो कम हो रहा है ना। तो 20 परसेंट बराबर क्या होता है? 20 परसेंट बराबर होता है एक बटे पांच। तो पांच से आपकी एक की कमी यानी कि चार, पांच से आपकी एक की कमी यानी कि चार, तो यानी कि यहां अगर आपका 25 है तो यहां आपका 16 है। आई बात समझ में? दो साल के बाद का मूल्य दे रखा है, तो 16 बराबर आपका अड़तालीस, चार लाख अस्सी हजार, ठीक है। एक बराबर कितना हो जाएगा? सोलह तिया अड़तालीस, तीस हजार, तो ये हो गया कितना? सात लाख पचास हजार, सात लाख पचास हजार कार का मूल मूल्य आ गया। सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड आपका कार का जो बेस प्राइस है वो निकल के आ चुका है। और आपको पता है डेप्रिसिएशन होता ही है, मतलब कमी तो आती है जब आप कोई यूज कर लेते हो चीजों को, तो वो डेप्रिसिएशन वाला कॉन्सेप्ट है। अंडरस्टैंड? सक्सेसिव लगेगा। अब अगला क्वेश्चन, इस तरह से बहुत क्वेश्चन आते हैं पेपर में आपके, चलिए जवाब दीजिए। जहां डेटा नहीं दिया हुआ है लेकिन ये आएगा जरूर, ये डायरेक्ट आ सकता है ये क्वेश्चन। तो एक वस्तु की कीमत में पी परसेंट की वृद्धि हो जाती है सर, तो वस्तु की कीमत मैंने सौ मान ली, अब सौ में मैंने पी परसेंट की वृद्धि कर दी तो मैं क्या करूंगा? सौ प्लस पी करूंगा ना। अब वस्तु के उसके बाद में नई कीमत में कमी हो जाती है, तो इसमें कमी हो रही है तो सक्सेसिव लग जाएगा, ये लो। तो अब आप सक्सेसिव में जानते हैं कि इनका गुणा होता है, तो ये हो गया दस हजार, इनका गुणा होगा तो A plus B A minus B, तो ये हो जाएगा सर ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर। तो आपसे क्या पूछा जा रहा है कि अब वस्तु की कीमत एक रुपया है, तो ये जो कीमत है ना अब है एक रुपया, तो मूल कीमत कितनी है? तो एक दस हजार माइनस पी स्क्वायर, मेरा एक अनुपात की वैल्यू एक रुपए के बराबर है, तो यहां से एक अनुपात की जो वैल्यू आएगी वो एक रुपया बटे दस हजार माइनस के पी स्क्वायर के बराबर है, और दस हजार रुपए की वैल्यू निकालनी है तो आंसर आ जाएगा टेन थाउजेंड बटे टेन थाउजेंड माइनस का पी स्क्वायर।
उम्मीद करता हूं मजा आ गया होगा, अच्छा लग रहा होगा, ऐसे ही लगेगा भी भाई, टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है, किसी भी बच्चे को नहीं है। यही होता है यार, पढ़ाई अच्छे से कर लो, फाउंडेशन अगर अच्छे से कवर है तो रिवीजन अच्छे से हो जाएगा, कंठस्थ तैयारी हो जाएगी, और NTPC, group D, junior engineer, technician सब निकाल लोगे। अब ALP यहां से कवर हो रहा है आपका, तो चीजें बहुत कुछ हैं, आप पढ़ाई अच्छे से करो बस, मन लगाकर। और आपको पता है मैं ही नहीं, आपके आकाश सर, आपके हरीश सर बहुत अच्छा कंटेंट आपको दे रहे हैं, इससे आप नकार नहीं सकते हो। और हर जगह फाउंडेशन में, यहां पर भी। और क्यों कर रहे हैं कि बच्चे के लिए मेहनत की जाए बस। हाँ, अगला प्रश्न आपके सामने ये लीजिए। अब ये क्वेश्चन देखो कितना गजब है। अब कौन सोच सकता है और ये कौन सा केस है, ये अच्छा तरीका है। अब आप देखते हैं कौन सोच पाता है आप में से। एक वस्तु का जो मूल्य है वो दो साल में घटकर अट्ठारह हजार से इतना हो जाता है। अब ये क्वेश्चन पता है आपको तो ये लग रहा होगा कि यार ये नॉर्मल क्वेश्चन है, परसेंटेज है, लेकिन बेटा आपको ये मैं समझाना चाहता हूं सभी बच्चों को कि यार कहानी बहुत प्यारी है। अब क्या यही चीज आपको कंपाउंड इंटरेस्ट में सीखने को नहीं मिलेगी क्या? तो अब मैं आपसे एक, एक, एक सवाल, एक सवाल पूछता हूं कि क्या कंपाउंड इंटरेस्ट और सक्सेसिव के सेम है? आपका जवाब आएगा हां, आपका जवाब आएगा हां सेम है। मतलब कंपाउंड इंटरेस्ट बिल्कुल भी अलग नहीं है इन चीजों से। क्या बात है सर, यही बात है बस, और क्या है। तो दो साल में ऐसा हो रहा है ना, अब देखो दो साल में अट्ठारह हजार से चौदह हजार पांच सौ अस्सी हो गया। अब ये इसको अगर मैं प्रिंसिपल बोल दूं और इसको मैं अमाउंट बोल दूं तो, या फिर कुछ भी बोल दूं तो अब यहां देखो वहां घटता नहीं है, वहां बढ़ता है केवल। तो जीरो से जीरो काटा, ये काटा मैंने नौ सौ और ये काटा मैंने सात सौ उनतीस। तो कभी भी अगर दो साल आए ना तो अंडर रूट लेना पड़ता है इसमें, अगर आपको वार्षिक निकालना है तो, क्योंकि दो साल का है तो अंडर रूट लोगे तो ये आ जाएगा तीस और ये आ जाएगा सत्ताईस। तीन की कमी तीस के रेस्पेक्ट में गुणा सौ, दस परसेंट की कमी नजर आ रही है, इसी को ही हम कहते हैं दस परसेंट की कमी नजर आ रही है। रूट ले लो मस्त रहो, रूट ले लो मस्त रहो। हाँ क्लियर है my dear?
सारी क्वेश्चन ट्रिक से ही चल रहे हैं ना, रॉक हिंदुस्तान, हाँ, इसलिए नहीं आ रहा, तुम्हारा दिमाग कहीं और लग रहा है इसका मतलब। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है बाकी, बट आप आराम से सीख सकते हो, बस दिमाग यहाँ रखो, है ना। चलिए क्लियर है भाई, कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? क्योंकि दो साल का मूल्य ह्रास दे रखा है तो वार्षिक निकालना है तो अंडर रूट ले लेंगे। अगर अच्छा लग रहा है तो भैया लाइक वाइक करो यार, सभी छात्र वास्तव में दिल से पढ़ाया जा रहा है आप लोगों को, आप ये बिल्कुल निश्चिंत होकर पढ़ाई करो अब यार। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। अब ये अलग है क्वेश्चन, तीन वर्षों में अलग अलग वृद्धि हो रही है। अब यहां यही कंपाउंड इंटरेस्ट का भी है, क्यों? तीन अलग अलग रेट दे दी तीनों सालों में, तब बताओ कि चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा? सेम ही तो क्वेश्चन है, या फिर या अमाउंट क्या होगा? क्या बात है सर। तो इसलिए कह रहा हूं कि जनसंख्या है तो भी सक्सेसिव लगता, कंपाउंड इंटरेस्ट है तो भी सक्सेसिव लगता, तो चीज वहीं से जुड़ी हुई है। यही बच्चों को क्लैरिटी देनी होती है पढ़ाने में कि बेटा टेंशन मत लो, एक सब एक चीज सीखोगे तो तीन चीज और सीखने को मिलेंगी। अब इसका जवाब दे सकते हो तो दे दो, फिर मैं समझाऊंगा कि कैसे करना है। तीन साल पहले एक कस्बे की जनसंख्या दो लाख पचास हजार थी। यदि पिछले तीन वर्षों में इतनी इतनी वृद्धि हुई है तो वर्तमान जनसंख्या कितनी है? तीन साल पहले दे रखी है दो लाख पचास हजार, दो लाख पचास हजार। और अगर मैं तीन साल बाद निकालना चाहता हूं तो एक साल में एक सौ तीन बटे सौ, क्योंकि मुझे तो अमाउंट ही निकालना है, अमाउंट बोल रहा हूं देखो मैं, जबकि मुझे तो तीन साल बाद निकालना है तो ओवरऑल जनसंख्या निकालनी है, एक सौ चार बटे सौ और एक सौ छह बटे सौ। अब आप कहोगे सर टाइम टेकिंग है, बिल्कुल है यार, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, आ जाए तो, और आया भी है, है ना, तो इसलिए ये क्वेश्चन करना है अपन को। तो अब आप सॉल्व करते हैं, देखते हैं क्या जुगाड़ लग सकता है क्या। सर जी देखिए दो जीरो से दो जीरो काट दी और इस दो जीरो से दो जीरो काट दी, फिर भी कौन ही बात बनी। तो अब यहाँ मैं कह सकता हूँ सौ बटे चार लिख सकते हो इसको आप, बिल्कुल लिख सकते हो, पच्चीस को लिख सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं है। तो दो जीरो से फिर ये दो जीरो कट गई। अब चार से आप काट लो, मैंने इसको चार से काट लिया, चार दूनी आठ और चार छह की चौबीस, छब्बीस बार। और मैं एक सौ तीन और एक सौ छह का गुणा कर सकता हूँ, कैसे? एक सौ नौ और अठारह। अरे वाह यार सर, ये तो बढ़िया टेक्नोलॉजी है। बस अब देखो कितनी प्यारी कैलकुलेशन हो गई। अगर हिम्मत हार जाते तो कर पाते, नहीं कर पाते, अब नहीं हारे तो कर पा रहे हैं। तो छह का गुणा करेंगे, छह आठ अड़तालीस, चार छह कम छह और चार दस, नौ छह की चौवन और एक पचपन का पांच का पांच और छह कम छह, और लास्ट में एक बार दो का गुणा और कर दो, दो सौ अठारह छत्तीस, तो दो सौ अठारह छत्तीस, और आंसर ये आपके सामने आ गया आठ छः आठ तेरह सात और एक आठ और अट्ठाईस अड़तीस अड़सठ, अट्ठाईस अड़तीस अड़सठ। कैसा लगा भाई? एक बार थम्स अप चाहता हूं आप लोगों का। और इसी तरह से अब कई बच्चे कहेंगे सर सक्सेसिव से करिए, अरे भाई ये सक्सेसिव ही है। अब तुम चाहते हो कि मैं इसको लेटा दूं तो लेटा ले भाई, और क्या कर सकते हैं, हैं? चीज तो वही है। आप चाहते हो मैं लेटा कर कर लूं तो लेटा कर कर लो, बात तो वही आ रही है कि ये नीचे आ रहा है तो इसको डिवाइड करते हैं हम, इसी को ही तो उसके बराबर करोगे आप ढाई लाख के, वो लेटा के कर देते हैं, यहां पर हमने खड़ा करके कर दिया। ठीक है भैया, ऐसी बात है। मजा आ गया हो, आनंद की अनुभूति हुई हो तो बता दीजिए, नहीं हुई हो तो कोई बात नहीं। ये आपके होमवर्क के क्वेश्चन है। छिहत्तरवां भालुओं की संख्या निकालना, सतहत्तरवां, अठहत्तरवां, उन्यासीवां और अस्सीवां, ठीक है, इक्यासी बयासी, ये ये इनकम एक्सपेंडिचर है। तो कल इनकम एक्सपेंडिचर पढ़ेंगे। हाँ, अब देखो जो लेवल आता है ना वही लेवल मैं आपको कराऊंगा। तो अब देखो लेवल इसके क्वेश्चन के अच्छे आते हैं तो वो सब मिलेगा आपको अपने आप, है ना। तो ये अपने क्वेश्चंस हैं, ये अब कर लेना जितने बन जाए आपसे। कल फिर नहीं, कल क्या होगा कल मैं बता देता हूँ, इनकम एक्सपेंडिचर पढ़ाऊंगा कल मैं, क्योंकि उसी के क्वेश्चन है। आप एक बार ट्राई करना, फाइल में आपको मिल जाएंगे। और ये क्वेश्चन तो कर ही लोगे आप, एक तो भालू वाला हो गया, ये वाला हो गया, ये कर लेना 76 से लेकर, और अपने ये क्वेश्चंस हैं एट नाइन्टी तक। तो ये क्वेश्चंस हैं इनकम एक्सपेंडिचर इनके ऊपर हैं, ठीक है। सेशन कैसा लग रहा है भाई, मजा आ रहा है नहीं आ रहा, चीजें सीखने को मिल नहीं मिल रही है, नहीं मिल रही है, बताओ फटाफट से। और मैं दिल से पढ़ा रहा हूं, और आप ये मत सोचना जिन बच्चों को मैं रिवीजन दे रहा हूं फाउंडेशन वालों को भी, और जो आप लोगों को पढ़ा हूं एक्सप्रेस बैच में, दोनों चीजें अलग हैं, कॉन्सेप्ट वही लिए गए हैं इसमें जो alp में आए हुए हैं। हाँ, ये सबसे अच्छे तरीके हैं जो मैं बता रहा हूं आपको। आप लोग टेस्ट सीरीज भी ले सकते हो, जो बच्चा टेस्ट सीरीज करना चाहता है वो रेलवे की टेस्ट सीरीज, हमारी क्विक ट्रिक्स टेस्ट सीरीज अलग एप्लीकेशन है, कोर्स की अलग एप्लीकेशन है, टेस्ट सीरीज की अलग है, जिससे कि कोई डिस्ट्रैक्शन ना आए आपके बीच में, तो वो रेलवे की टेस्ट सीरीज ले सकता है, हमारी एप्लीकेशन है, ठीक है। हरीश भैया की एक्सप्रेस ट्रेन सुबह नौ बजे आती है, आकाश सर की दस बजे आती है, ग्यारह बजे मेरी आती है, ठीक है। यही नहीं, अभी और रुकिए, मिक्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी आपको हम करवा रहे हैं, एग्जाम वाली फीलिंग दे रहे हैं। क्यों करवा रहे हैं? सीटीएम तीन बजे, सीटीआर छह बजे और सीटीएस दस बजे। कुछ भी कमी नहीं छोड़ेंगे। क्यों छोड़े हम? बच्चा हमारा है, सिलेक्शन हमारा होगा, हमारे बच्चों का होगा, हमारा नाम होगा, और इस नाम के लिए मेहनत की जा रही है, ये ध्यान रखना बस। और जिस दिमाग में, जिस टीचर के दिमाग में ये चीज है कि यार बच्चे का सिलेक्शन करवाना है, वो बच्चों को कभी झुकने नहीं देगा, ये बात ध्यान रखना। तो मैथ बाय साहिल सर ये टेलीग्राम चैनल है, जहां पर अभी भी आपको पीडीएफ मिल जाएगी। अगर आप इनमें से alp निकालना चाहते हैं हो जाएगा, टेक्नीशियन निकालना चाहते हैं हो जाएगा, एनटीपीसी जूनियर इंजीनियर हो जाएगा, ग्रुप डी हो जाएगा। क्या करना है? कोई शॉर्टकट नहीं है भैया, कोई शॉर्टकट नहीं है। सर इन एग्जाम को निकलवा दो सर, शॉर्टकट से बता दो सर, भैया खत्म हो जाओगे अगर शॉर्टकट के पीछे भागे तो। अच्छे से पढ़ना सीखो। आपको मैं फिर बोलता हूं, ऑफर चल रहा है, आप इस ऑफर का फायदा उठा लो, वरना देखो समय निकलता चला जाएगा, आपके ऊपर ही बोझ बनेगा। क्योंकि आज इतनी चीजें हो चुकी हैं, कल ये भी हो जाएगी, ये भी हो जाएगी, फिर एडवांस भी चालू हो जाएगी। तो समय तो चल रहा है, आज से लोगे तो आज से एक साल की वैलिडिटी है। तो भैया आप लेट मत करो, बस जिनको लेना है ना वो लेकर फ्री करो, क्योंकि इससे सस्ता और इससे क्वालिटी। मैं फिर बोलता हूं कि आप मेरे जो भी बच्चे पढ़ रहे हैं ना फाउंडेशन में, रेलवे मैथ वाले में, उनसे पूछना कि यार ये मास्टर ऐसी बकवास ठोकता है कि या ये वास्तव में कुछ दे रहा है इसके अंदर, तो वो तुम्हारे पे हंस जाएगा, बोले यार कैसी बातें कर रहा है यार। देखिए क्वालिटी है भाई, है ना। आपको दोबारा कभी भी जिंदगी में बैच नहीं लेना, ये बात मैं पहले ही बोल देता हूं आपको, अगर ढंग से पढ़ने वाले बच्चे हो तो आप, अदरवाइज यार इधर उधर घूमने वाले हो तो यार कोई भी ढंग से नहीं पढ़ाएगा। जितना मैं यहाँ एक्सप्रेस बैच में दे रहा हूं ना, उतना पेड़ में भी नहीं देगा कोई आपको। और पूरा लेना है तो रेलवे का आरआरबी बैच ले लो, उसमें ये ये भी ऑफर में ही चल रहा है। हम नहीं नहीं बढ़ाते प्राइस और ना हम कम करते हैं, हमारा प्राइस ऑफर में रहता है। बच्चे को जो ज्वाइन करना है अच्छे से पढ़े, मैथ रीजनिंग जी के जी एस अपनी एप्लीकेशन है। कोई अगर क्वेरी आए तो कॉल कर लेना, कोई क्वेरी आए तो। बाकी बहुत सिंपल तरीका है, एप्लीकेशन पर जाओ, बैच ले लो, इसमें आपका पूरा कवर हो जाएगा, कंप्लीट बैच अपनी एप्लीकेशन पर मिल जाएगा आपको। आरआरबी बैच अलग अलग लेना चाहते हो अलग ले लो, महंगा पड़ेगा अलग अलग, वैसे सस्ता पड़ेगा। पेड कोर्स में जाओ, आरआरबी बैच लेना आरआरबी ले लो, और अलग अलग लेना तो अलग अलग ले लो भैया, ठीक है, जैसी आपकी इच्छा। कूपन वहीं की वहीं है, कुछ डिस्काउंट के लिए कुछ अलग से फोन नहीं करना, क्योंकि कूपन यहीं की यहीं अप्लाई कर देना है, बस हो जाएगा। यहां पर अप्लाई कर देना है, ऊपर क्लिक कर देना है, बस इस पर अपने आप लग जाएगा कूपन, ठीक है। कंटेंट सॉलिड है, फिर भी अगर कोई कोई दिक्कत आ जाती है, कभी एरर आ जाती है ऐप में, कोई बग आ जाता है, तो उसके लिए आप कॉल आउट कर सकते हो, व्हाट्सअप कर सकते हो, और कोई क्वेरी है तो पूछ सकते हो, ठीक है। चलिए, एप्लीकेशन है quick tricks by Sahil sir, आपका अपना परिवार, जुड़िए हमारे साथ, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मजा आ रहा है sir, thank you Sitanshu, thank you भाई, thank you dear guys. Sir technician का सिलेबस चेंज हो गया है क्या सर? एक पेपर होगा तो सिलेबस तो चेंज नहीं आएगा, सिलेबस तो यही रहेगा, ठीक है। हाँ ओके, बढ़िया पढ़ाई करो यार, टेंशन मत लो बिल्कुल भी, टेंशन लेने नहीं देंगे हम, क्वालिटी ऐसी है कि आप मजा आ जाएगा आपको, ठीक है। चलिए, वीडियो की क्वालिटी 240 पे हो जाती है, लेकिन तुरंत नहीं होती है वो। अब कल देखोगे तो कल 240 पे मिलेगी आपको, ठीक है, और इसलिए लाइव आओ, ठीक है। जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं तीन बजे कैच द मैथ में आपके प्यारे सेगमेंट में।